नमस्ते बच्चों। बच्चों, आज की तासिका में आप अपनी हिंदी की नोटबुक और पेन साथ में लेकर बैठिए, क्योंकि मैंने पहले ही आपको बताया था कि आज की तासिका में आपकी उपहार इस पाठ पर आधारित डिक्टेशन टेस्ट होगी। आपको उपहार इस पाठ में से कोई भी दस शब्द दिए जाएँगे। हर एक शब्द मैं तीन बार बोलूँगी। आपको ध्यान से सुनना है और उन शब्दों को लिखना है। लेकिन बच्चों, डिक्टेशन टेस्ट शुरू करने से पहले हम यूनिट टेस्ट के लिए व्याकरण का जो पोर्शन है उसका पुनरावर्तन करते हैं। यूनिट टेस्ट में आपको संज्ञा इस पर आधारित भी प्रश्न पूछे जाएँगे। तो अभी हम संज्ञा की परिभाषा और संज्ञा के कुछ उदाहरण देखते हैं। संज्ञा किसी व्यक्ति, पशु, पक्षी, वस्तु, स्थान, मन के भाव और रिश्तों के नाम संज्ञा कहलाते हैं। देखो बच्चों, किसी भी व्यक्ति का नाम, पशु, पक्षियों का नाम, वस्तु का नाम, स्थान, मन के जो भाव होते हैं या रिश्तों के जो नाम होते हैं, उसे ही क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। इस कक्षा में आपको व्यक्तिवाचक संज्ञा और जातिवाचक संज्ञा, इन दो प्रकारों पर आधारित प्रश्न पूछे जाएँगे। तो पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा। अभी व्यक्तिवाचक संज्ञा की परिभाषा क्या है? तो जिस संज्ञा से किसी विशेष, किसी एक विशेष व्यक्ति, वस्तु, पर्वत, स्थान, पहाड़ आदि का बोध होता है, उसे क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा। देखो बच्चों, एक बार ध्यान से सुनो। जिस संज्ञा से किसी एक विशेष व्यक्ति, वस्तु, स्थान, नदी, पहाड़ आदि का बोध होता है तो उसे क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। अभी हम कुछ उदाहरण देखते हैं। एक, वंदना इधर आ। इस वाक्य में वंदना यह व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। अभी वंदना इस संज्ञा से किसी एक लड़की का बोध होता है, विशेष लड़की का बोध होता है, इसीलिए वंदना यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है। दो, मुंबई बड़ा शहर है।
इस वाक्य में मुंबई यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है, क्योंकि मुंबई इस इस संज्ञा से किसी एक विशेष शहर का बोध होता है, इसलिए मुंबई यह व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। तीन, गंगा एक पुण्य नदी है। इस वाक्य में गंगा यह व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है, क्योंकि गंगा इस संज्ञा से किसी एक विशेष नदी का बोध होता है, इसीलिए गंगा यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अभी हम संज्ञा का दूसरा भेद देखते हैं, जातिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा से किसी एक पूरे वर्ग या पूरी जाति का बोध होता है, उस संज्ञा को जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। ध्यान से सुनिए बच्चों, जिस संज्ञा से किसी एक पूरे वर्ग या पूरी जाति का बोध होता है, उस संज्ञा को जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जातिवाचक संज्ञा के हम कुछ उदाहरण देखते हैं। एक, नदी पर्वत से निकलती है। इस वाक्य में नदी इस शब्द से किसी एक विशेष नदी का बोध नहीं होता है, तो नदी इस जाति का बोध होता है, इसीलिए नदी यह जातिवाचक संज्ञा है। तो पर्वत, पर्वत इस संज्ञा से भी किसी एक विशेष पर्वत का बोध नहीं होता है, तो पर्वत इस पूरे वर्ग का बोध होता है, इसीलिए नदी और पर्वत यह जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। दो, लड़का पाठशाला जाता है। इस वाक्य में लड़का और पाठशाला यह दो जातिवाचक संज्ञाएं हैं, क्योंकि लड़का इस संज्ञा से किसी एक विशेष लड़के का बोध नहीं होता है, तो पूरे जाति का बोध होता है, इसीलिए लड़का यह जातिवाचक संज्ञा है। पाठशाला यह भी जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। तीन, जवान हमारी रक्षा करता है। इस वाक्य में जवान इस संज्ञा से जवान इस पूरे वर्ग का बोध होता है, इसीलिए जवान यह जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। अभी हम संज्ञा पर आधारित प्रश्न देखते हैं। नीचे दिए गए वाक्यों में से संज्ञाएं चुनिए। पहला वाक्य है, गांव में बड़ा तालाब है। और इस वाक्य में दो संज्ञाएं हैं, एक गांव और दूसरा तालाब। दूसरा वाक्य, कुत्ता वफादार है। और इस वाक्य में कुत्ता यह संज्ञा है।
प्रश्न क्रमांक दो, नीचे दिए गए वाक्यों में संज्ञा चुनकर उसका प्रकार लिखिए। अभी नीचे हमें कुछ वाक्य दिए गए हैं, उसमें से हमें संज्ञा भी चुनकर उसका प्रकार भी लिखना है। पहला वाक्य है, पक्षी हवा में उड़ रहे हैं। इस वाक्य में पक्षी यह संज्ञा है और पक्षी इस संज्ञा से किसी एक विशेष पक्षी का बोध नहीं होता है, तो पक्षी इस पूरे जाति का बोध होता है, इसीलिए पक्षी यह जातिवाचक संज्ञा है। दूसरा वाक्य, मीना पढ़ रही है। इस वाक्य में मीना यह संज्ञा है और मीना इस संज्ञा से किसी एक विशेष व्यक्ति का बोध होता है, इसीलिए मीना यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तो बच्चों, इस प्रकार आपको संज्ञा पर आधारित प्रश्न परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। बच्चों, अभी हम कुछ शब्दों के एक वचन और बहुवचन रूप देखते हैं। इससे पहले हम एक बार वचन की परिभाषा देखते हैं। शब्दों के जिस रूप से वस्तु एक है या एक से अधिक है, मतलब शब्दों के जिस रूप से वस्तु की संख्या का बोध होता है, उसे ही क्या कहते हैं? वचन कहते हैं। और हिंदी में वचन के दो भेद हैं, एक वचन और बहुवचन। तो बच्चों, हम पहला शब्द देखते हैं, लड़का। लड़का इस एक वचन शब्द का बहुवचन रूप है लड़के। दो, चेहरा। चेहरा इस एक वचन शब्द का बहुवचन रूप है चेहरे। घर। घर यह शब्द एक वचन और बहुवचन में घर ऐसा ही लिखा जाता है। चार, तोता। तोता यह एक वचन शब्द का बहुवचन शब्द है तोते। पाँच, बूंद। बूंद इस एक वचन शब्द का बहुवचन रूप है बूंदे। अगला शब्द है माला। माला इस एक वचन शब्द का बहुवचन रूप है मालाएँ। अभी सात, आदमी। आदमी यह शब्द एक वचन और बहुवचन में आदमी ऐसे ही लिखा जाता है, इसमें कोई भी चेंज नहीं होता है।
आठ, घोड़ा। घोड़ा इस एकवचन शब्द का बहुवचन रूप है घोड़े। नौ, मैं। मैं इस एकवचन शब्द का बहुवचन शब्द है हम। दस, माता। माता इस एकवचन शब्द का बहुवचन रूप है माताएँ। अभी हम कुछ शब्दों का पुल्लिंग रूप और स्त्रीलिंग रूप देखते हैं। पहला शब्द है नर। नर यह पुल्लिंग शब्द है, तो नर इस शब्द का स्त्रीलिंग शब्द नारी। दो, मोर। मोर इस पुल्लिंग शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है मोरनी। तीन, तोता। तोता यह पुल्लिंग शब्द है, तो मैना यह स्त्रीलिंग शब्द। चार, शेर। शेर पुल्लिंग शब्द है, तो शेरनी स्त्रीलिंग शब्द। पाँच, राजा। राजा यह पुल्लिंग शब्द है, तो रानी यह स्त्रीलिंग शब्द। अगला शब्द है भाई। भाई यह पुल्लिंग शब्द है, तो भाई का स्त्रीलिंग शब्द है बहन। सात, बेटा। बेटा यह पुल्लिंग शब्द है, तो बेटी यह स्त्रीलिंग शब्द। आठ, नाना। नाना यह पुल्लिंग शब्द है, तो नानी स्त्रीलिंगी स्त्रीलिंग शब्द है। नौ, पुत्र। पुत्र यह पुल्लिंग शब्द है और पुत्र का स्त्रीलिंग शब्द है पुत्री। दस, बैल। बैल यह पुल्लिंग शब्द है, तो बैल इस शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है गाय। तो बच्चों, इस प्रकार आपको लिंग और वचन पर भी आधारित प्रश्न परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो बच्चों, अब हम उपहार इस पाठ पर आधारित डिक्टेशन टेस्ट की शुरुआत करते हैं। डिक्टेशन को ही हिंदी में श्रुतलेखन कहा जाता है। तो आप सब अपनी हिंदी की नोटबुक और पेन साथ में लेकर बैठे होंगे। उपहार इस पाठ में से आपको दस शब्द दिए जाएंगे। हर एक शब्द मैं तीन बार बोलूँगी, आपको ध्यान से सुनना है और उस शब्द को लिखना है। तो चलो बच्चों, अभी हम श्रुतलेखन की शुरुआत करते हैं। पहला शब्द है समय। समय, समय। दूसरा शब्द मेला, मेला।
मेला। तीसरा शब्द है पुस्तक। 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 चार, पोटली। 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 पाँच, रंग। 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 छह, इनाम। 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 अगला शब्द है जीवन। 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 अगला शब्द मित्र। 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 नौ, आवाज। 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 दस, थैली। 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 तो बच्चों, आपने सभी ये दस शब्द अवश्य ही लिखे होंगे। मैं फिर एक बार ये दस शब्द पढ़ती हूँ। आपको देखना है कि आपने बराबर लिखे हैं या नहीं। एक समय, दो मेला, तीन पुस्तक, चार पोटली, पाँच रंग, छह इनाम, सात जीवन, आठ मित्र, नौ आवाज और दस थैली। अभी बच्चों, आपने जो दस शब्द लिखे हैं, उस शब्दों को आपको खुद को चेक करना है। देखो बच्चों, आपके सामने जो पृष्ठ है, उस पृष्ठ पर वही दस शब्द है जो आपने श्रुत लेखन में लिखे हैं। अभी जो आपने शब्द लिखे हैं, वह शब्द इस पृष्ठ पर देखकर आपको चेक करने हैं।
और जो गलत शब्द है, उन शब्दों को आपको तीन बार अपने कॉपी में लिखना है। फिर से हम एक बार वो दस शब्द देखते हैं। आपको चेक करना है। पहला शब्द समय, दो मेला, तीन पुस्तक, चार पोटली, पाँच रंग, छह इनाम, सात जीवन, आठ मित्र, नौ आवाज़ और दस थैली। तो बच्चों, इस प्रकार आज हमने उपहार इस पाठ पर आधारित श्रुत लेखन किया है और आप सभी को अपनी पहली यूनिट टेस्ट के लिए ढेर सारी शुभकामनाएँ। धन्यवाद।